हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं एक्टिव एंड पैसिव वॉइस का MCQ Exercise. इस वीडियो में मैंने modal auxiliary verb, imperative sentence और अन्य आठ टेंसों से एक एक एग्जाम्पल मैंने लिया है इस वीडियो में, ताकि आपका एक ही वीडियो में सभी टेंस का पैसिव वॉइस का रिवीजन अच्छे से हो पाए। तो चलिए देखते हैं पहला question, she might open the letter. ये सेंटेंस आपका मॉडल ऑक्सिलरी का है, क्योंकि ये माइट वर्ड आ गया है। तो मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब का पैसिव वॉइस बनाने का रूल क्या होता है, जितना भी आपका मॉडल वर्ब है कैन, could, may, might, तो जब यदि, यदि आप इसका पैसिव वॉइस बनाते हैं तो उसके साथ बी वर्ड को जोड़ना पड़ता है, बी, और वर्ब का थर्ड फॉर्म सभी में जो जानते हैं हम लोग पैसिव वॉइस में, और ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाना होता है। तो चलिए ऑप्शन चेक करते हैं फटाफट से। पहला ऑप्शन चेक करते हैं, the letter को बनाया गया है सब्जेक्ट, माइट बी, माइट के साथ क्या करना है बी, और ओपन आपका क्रिया है तो इसको क्या करेंगे थर्ड फॉर्म ओपेंड और बाई हर। तो ये मेरा पहला ऑप्शन इसमें करेक्ट है, ठीक है। तो आगे ऑप्शन चेक करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन आपका इंपेरेटिव सेंटेंस है। इंपेरेटिव सेंटेंस को हम लोग तीन प्रकार से बनाते हैं, लेकिन मैंने इसमें लेट से बनाया है, ठीक है। आपको लेट वाला ऑप्शन को चूज करना है। तो देखिए कॉल the doctor, ये इंपेरेटिव सेंटेंस है, आपको डॉक्टर को बुलाओ, ठीक है। तो इसका हम लोग पैसिव वॉइस बनाएंगे। तो देखिए इसका कॉन्सेप्ट क्या होता है, तो इसको लेट से बनाएंगे हम लोग, ठीक है। उसके बाद ऑब्जेक्ट लिखना है हम लोगों को, ऑब्जेक्ट के बाद बी लगाना होता है, ऑब्जेक्ट के बाद बी लगाना होता है, वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो ऑप्शन चूज कर लीजिए कौन है आपका, लेट हो जाएगा, द डॉक्टर ऑब्जेक्ट है, कॉल्ड यहाँ पे तो ये गलत हो गया क्योंकि बी इसमें नहीं है। बी ऑप्शन चेक करते हैं, let the doctor be called, यही ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा बी। यानी कि सभी ऑप्शन को बारी बारी से चेक करने जाना है हमको, जो ऑप्शन मिल जाए सही उसको आपको सही कर देना है, और लास्ट में अपना स्कोर जरूर बताना है कि आपका कितना क्वेश्चन सही रहा इस वीडियो में, ठीक है। चलिए, यदि आप और भी पैसिव वॉइस का प्रैक्टिस करना चाहते हैं, ये तो पैसिव वॉइस का एक्सरसाइज MCQ Exercise तीन है, तीन पार्ट है, तो इस डिस्क्रिप्शन में इस पैसिव वॉइस का PLAYLIST का Link दिया हुआ है, उसमें जाकर आप अच्छे से देख सकते हैं उसको। और यदि अन्य और डायरेक्ट इनडायरेक्ट नाउन प्रोनाउन सभी का MCQ Exercise को देखना चाहते हैं तो जा करके हमारे चैनल के PLAYLIST पर जाइए, उसका सब MCQ का PLAYLIST बना हुआ है। चलिए तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, will she not have helped the poor. ये सेंटेंस फ्यूचर का है मेरा, फ्यूचर परफेक्ट। फ्यूचर परफेक्ट को बनाने का रूल क्या होता है कि उसमें बीन जोड़ना होता है, बीन, बीन ज-, लगा देंगे, यानी कि have, will have, shall have रहता है, बीन जोड़ देना हम लोगों को, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो जिस प्रकार का सेंटेंस है उसी प्रकार का हमको ऑप्शन खोजना होता है। तो देखिए चलते हैं पहला, will the poor. देखिए आपका विल तो रहेगा, विल रहेगा सब में, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाएंगे, द पुअर not have, इसमें बीन वर्ड नहीं है आपका, ये गलत हो गया। बी ऑप्शन चेक करते हैं, will the poor not were, were तो इसमें काम नहीं है आपका, ये भी गलत हो गया। जहाँ एक भी गलत मिल जाए उसको छोड़ देना है। C option, will the poor, ये आपका क्या आएगा, विल आपका रहेगा ही द पुअर, उसके बाद not have been helped by her, तो ये ऑप्शन मेरा करेक्ट हो जाएगा, तीसरा के सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए चार नंबर देखते हैं। चार नंबर क्वेश्चन फ्यूचर का ही सेंटेंस है आपका, फ्यूचर का इंडेफिनिट सेंटेंस है ये, क्योंकि सेल लगाया गया है उसके साथ नॉट लगाया गया है, मतलब निगेटिव सेंटेंस है और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। तो इसको बनाने का रूल क्या होता है कि इसमें बी वर्ड जोड़, जोड़ना होता है, शैल बी, will be, अगर नॉट है तो नॉट भी लगाना पड़ेगा। यानी कि यदि आपका फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस का पैसिव बनाएंगे हम लोग तो शैल के साथ या विल के साथ बी वर्ड को जोड़ना होता है, सेंटेंस चाहे कोई भी हो। तो देखते हैं इसका ऑप्शन पहला चेक करते हैं, you will not be taught by I. देखिए यहाँ पे आई नहीं होगा इसलिए ऑप्शन आपका ए गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे मी होना चाहिए ना, ऑब्जेक्टिव केस मी होना चाहिए। दूसरा ऑप्शन you will not, यहाँ पे बी तो है ही नहीं आपका, ठीक है, ये भी गलत हो जाएगा आपका। C option you shall, you के साथ सैल लगता नहीं है मेरा, ठीक है, ये भी गलत हो गया, तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, you will not be taught by me, तो ये ऑप्शन आपका डी करेक्ट हो जाएगा। जब आपका तीन ऑप्शन शुरू में गलत मिल गया तो लास्ट में चौथा ऑप्शन सही होगा ही आपका, ठीक है। चलिए पाँच नंबर देखते हैं। पाँच नंबर क्वेश्चन है मेरा, she had paid the bills. ये सेंटेंस किसमें है, पहले सेंटेंस को पहचान जाइए फटाफट। ये सेंटेंस आपका पास्ट परफेक्ट में है, पास्ट परफेक्ट में, तो पास्ट परफेक्ट में क्या करना होता है, बीन वर्ड जोड़ना होता है इसमें भी आपका बीन, ठीक है, बीन। तो देखते हैं पहला option the bills, the bills आपका हो जाए ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बना है, उसके बाद had been paid by her, तो ये मेरा पहला ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा पाँच के। सिक्स का देखिए, शी वाज ड्रिंकिंग मिल्क, ये जो सेंटेंस है आपका पास्ट कॉन्टिन्यूअस सेंटेंस है। पास्ट कंटिन्यूअस का रूल क्या होता है, यानी कि वाज वर्ब के साथ बीइंग वर्ड जोड़ना होता है, B E I N G being, और वर्ब का थर्ड फॉर्म तो सब में होना होता है। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन, पहला, पहला ऑप्शन मिल्क वाज ड्रंक, इसमें बीइंग नहीं जोड़ा गया है, गलत है आपका ये। B option milk was being drunk by her, तो यही ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। सिक्स के बी ऑप्शन सही है। चलिए सात number, my father brought sweets, ये सेंटेंस आपका फ्यूचर, सॉरी ये सेंटेंस जो हम लोगों का है पास्ट इंडेफिनिट में है, क्योंकि सब्जेक्ट वर्ब की सेकेंड फॉर्म ये ऑब्जेक्ट है आपका। तो हम लोग इसको बनाएंगे पैसिव वॉइस, तो इसका ऑप्शन क्या होगा, वाज वर से बनता है। यदि पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस होता है कोई तो वाज वर से बनाते हैं हम लोग। तो पहला ऑप्शन देखते हैं, पहला ऑप्शन आर लगाया गया है, ये गलत हो गया। बी ऑप्शन देखते हैं, हैव लगाया गया है, ये भी गलत हो गया। सी ऑप्शन आपका देखते हैं, sweets were brought by my father, यानी कि यही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सेवन का सी ऑप्शन सही है।
आठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। आठ नंबर क्वेश्चन है you have stolen the books. ये सेंटेंस मेरा किसमें है, प्रेजेंट परफेक्ट में है। प्रेजेंट परफेक्ट हो तो इसमें भी आपका Passive Voice बनाएंगे तो बीन ऑप्शन में खोजना पड़ेगा, बीन मतलब इसके साथ helping verb has been, have been का यूज होता है। तो आइए देखते हैं the books, the books पहले होना चाहिए मेरा, तो the books होगा पहले यहाँ पे, उसके बाद इसके साथ हैव होना चाहिए, तो हैज़ यहाँ पे लगाया गया है, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा, छोड़ देना इसको फटाफट से। B option the books have been stolen by your, ये भी आपका गलत हो जाएगा क्योंकि योर होगा नहीं आपका यहाँ पे। उसके बाद सी ऑप्शन देखते हैं, the books have stolen by you, तो इसमें आपका बीन वर्ड नहीं जोड़ा गया है इसलिए आपका ये गलत है, तो डी ऑप्शन आपका इसमें करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, डी ऑप्शन में देखिए सही आपका है, एक बार फिर से देख लीजिए इसको, the books have been stolen by you, तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नाइन नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। नाइन नंबर क्वेश्चन है he is not washing clothes. ये सेंटेंस मेरा प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का सेंटेंस है। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस हो या पास्ट कॉन्टिन्यूअस हो, दोनों में क्या होता है, B E I N G जोड़ देना है और टेंस में हेल्पिंग वर्ब का वही रहता है और वर्ब का थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर देना है। ठीक है, तो देखते हैं पहला option clothes are not being, ठीक है, वाश्ड बाय हिम। तो ये सेंटेंस देखते हैं क्या है मेरा, इसको क्या करना, बीइंग लगाना होता है। तो देखते हैं पहला क्लॉथ्स are not, उसके बाद बीइंग और वर्ब की थर्ड फॉर्म बाय हिम, यही ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। तो आगे चेक करने की ज़रूरत नहीं है। तो नाइन का ए ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, नाइन का ए ऑप्शन। दस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। दस नंबर क्वेश्चन है मेरा he does not teach English. ये सेंटेंस मेरा है प्रेजेंट इंडेफिनिट। प्रेजेंट इंडेफिनिट का Passive Voice बनाएंगे आप लोग तो इज एम आर से बनाते हैं। ठीक है, तो इंग्लिश आपका ऑब्जेक्ट बना, ऑब्जेक्ट है तो सब्जेक्ट हो जाएगा आपका। इंग्लिश डज not तो होगा नहीं, आपका गलत हो गया। इंग्लिश आपका सिंगुलर सब्जेक्ट है तो यहाँ पे इज लगाएंगे, is not taught by he को हिम कर देंगे, तो यही ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, यानी दस का बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।